Hello friends, welcome to my study fit of physical education channel. दोस्तों, जैसा कि M P वर्ग two, U P T G T, P G T, U P L T grade, B P S C T R E four सभी के लिए मैं टेस्ट सीरीज चला रही हूँ डेली बेसिस पे। तो जितने भी Physical Education के प्रिपरेशन करने वाले हैं, चाहे कोई भी स्टेट की तैयारी कर रहे हों, तो मेरे साथ डेली बेसिस पे बने रहिए। डेली आपका कन्फ्यूजन दूर होगा। डेली प्रैक्टिस करेंगे तो आपके एग्जाम में समय को कवर करने की शक्ति मिलेगी और जितना जल्दी आप क्वेश्चंस को कैप्चर कर लेंगे, समझ जाएंगे, उतना ही टाइम आपको एक्स्ट्रा मिल जाता है, जिससे आपका सिलेक्शन होना निश्चित हो जाता है। क्योंकि जब आप अच्छे से पढ़े रहेंगे तभी टाइम मैनेजमेंट भी कर पाते हैं। तो जैसा कि उत्तराखंड एल डी ग्रेड का मैंने क्वेश्चन सॉल्व करा दिया है, जैसा कि आप देख रहे थे, उसमें तीन चार क्वेश्चंस के अलावा सभी क्वेश्चंस मैंने प्रैक्टिस कराया हुआ है। सभी क्वेश्चंस आए हुए थे मेरे प्रैक्टिस कराए हुए। तो दोस्तों चलते हैं आज के क्वेश्चंस की तरफ। क्वेश्चन पूरा देखिएगा दोस्तों, क्योंकि यहाँ पे पता चल जाता है कि आप पूरा देख रहे हैं कि आधा देख रहे हैं। क्वेश्चन नंबर वन है, डायर टेस्ट संबंधित है। तो दोस्तों डायर टेस्ट आप सबको पता है कि यह डायर टेनिस बैकबोर्ड टेस्ट के नाम से जाना जाता है, तो यह टेनिस से संबंधित है। यहाँ मैंने इंग्लिश हिंदी दोनों में डेली प्रैक्टिस करा रही हूँ, आपको कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। Dyer test is related to, तो किससे रिलेटेड है? टेनिस से। दोस्तों जितने भी स्किल टेस्ट हैं, चाहे बास्केटबॉल हो, सॉकर हो, वॉलीबॉल, बैडमिंटन, हॉकी, सभी के स्किल टेस्ट को आप एक एक चीज़ को डिटेल में पढ़ने के लिए थ्योरी सेशन में जाइए, टेस्ट मेजरमेंट एंड इवैल्यूएशन के Playlist में, वहाँ सभी चीज़ें आपको डिटेल में मिल जाएंगी। जैसा कि आप कल देख रहे थे जॉनसन बास्केटबॉल टेस्ट से रिलेटेड, उसमें जो ड्रिबल टेस्ट है उसका जो प्रथम बाधा है कितनी दूरी पर रखा जाएगा ये पूछ लिया था। तो आप वहाँ पे थ्योरी सेशन जाके देखिए सभी चीज़ों को, इस तभी आप अच्छे से क्वेश्चन का आंसर दे पाएंगे। क्वेश्चन नंबर टू है, शरीर रचना एक महत्वपूर्ण घटक है, यानी कि body composition is an important component of. इसलिए मैंने इंग्लिश हिंदी दोनों में डेली बेसिस से प्रैक्टिस करा रही हूँ दोस्तों कि आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो। आपका हैबिट बना रहेगा तो एग्जाम में कोई दिक्कत नहीं होगा इंग्लिश हिंदी दोनों में। तो बॉडी कंपोजिशन यानी शरीर रचना एक महत्वपूर्ण घटक है। तो आप सबको पता है किसका महत्वपूर्ण घटक है दोस्तों, यह हेल्थ रिलेटेड फिजिकल फिटनेस का घटक है, यानी स्वास्थ्य संबंधी क्षमता का।
जैसे कि आप जानते हैं फिजिकल फिटनेस को दो भागों में डिवाइड किया गया है, health related and motor skill related. जैसा कि फिजिकल फिटनेस कहते हैं किसे हैं, daily routine work without any fatigue, daily के काम को बिना थकान के संपन्न करना और अतिरिक्त ऊर्जा किसी विशेष जो है घटना के लिए बचा के रखना, वो फिजिकल फिटनेस कहलाता है। इसको दो भागों में डिवाइड किया गया है, health related physical fitness and motor skill related physical fitness. Health related physical fitness यानी स्वास्थ्य संबंधी स्वास्थ्य के अंतर्गत muscular strength, muscular endurance, cardio respiratory endurance, flexibility and body composition आता है। And motor skill related physical fitness के अंतर्गत जो है strength, endurance, flexibility, speed, coordination आता है, जिसके बारे में आप स्पोर्ट ट्रेनिंग के Playlist में जाइए, सभी थ्योरी सेशन आपको डिटेल में वहाँ पे मिलेगा। क्वेश्चन नंबर थ्री है, जर्मन जिम्नास्टिक का पितामह किसे कहा जाता है? Who is called the father of German gymnastic? दोस्तों इससे भी रिलेटेड क्वेश्चन आया था, उत्तराखंड एल टी ग्रेड में देख रहे हैं कि हिस्ट्री से भी क्वेश्चन पूछा था, प्राचीन ओलंपिक से भी क्वेश्चन पूछा था। दोस्तों आपको किसी टॉपिक को छोड़ना नहीं है, डिटेल में पढ़ना है तभी आपको आंसर दे लेंगे, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं होगा आपको। तो जर्मन जिम्नास्टिक का पिता किसे माना जाता है? गर्ट्स मर्स को। और जर्मनी में शारीरिक शिक्षा का पितामह किसे माना जाता है? तो जॉन बर्नार्ड बेसडो को। अगर जर्मनी में जिम्नास्टिक का पितामह कहेगा तो गर्ट्स मर्स, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर है कि पेशी का निम्न में से कौन सा कार्य नहीं है? Which of the following is not a functions of a muscles. तो दोस्तों जब पेशी संकुचन में जो पेशी मुख्य भूमिका अदा करती है उसे हम कहते हैं एगोनिस्ट, उसकी विपरीत जो भूमिका अदा करती है उसको हम कहते हैं एंटागोनिस्ट, और न्यूट्रलाइजर उसे कहते हैं कि पे-, पेशी जो है कोई भी जो है कोई भी प्रतिक्रिया ऐसा नहीं करने देती, जैसे कि आप सुपाइनेशन कर रहे हैं तो उसमें प्रोनेशन नहीं हो सकता, तो उसको न्यूट्रलाइजर कहते हैं। ये एगोनिस्ट, एंटागोनिस्ट, न्यूट्रलाइजर तीनों मांसपेशी का कार्य है, लेकिन सब्सिडाइजर जो है मांसपेशी का कार्य नहीं है। क्वेश्चन नंबर फाइव है, किसी, किसी संक्रामक, सॉरी दोस्तों किसी नहीं होगा यहाँ पे, किस होगा, ठीक है, किस संक्रामक रोग को हॉन्सन रोग कहा जाता है? Which infectious disease is called Hansen's disease. तो दोस्तों जो कुष्ठ रोग जिसे हम कोढ़ कहते हैं, लेप्रोसी को हम हेंसेस डिजीज के नाम से जानते हैं। कुष्ठ रोग लेप्रोसी को हम हेंसेस डिजीज के नाम से जानते हैं। चिकित्सक गोरहार्ड आमोर हैंसन के नाम पर माइक्रोबैक्टीरियम लेप्री और माइक्रोबैक्टीरियम लेप्रोमेटासिस बैक्टीरिया के कारण होने वाला एक दीर्घकालिक बीमारी है।
क्वेश्चन नंबर छः है, जेवलिन थ्रो में सेक्टर का कोण कितना होता है? Sector angle in javelin throw. जैसा कि आप जानते हैं जेवलिन थ्रो में उनतीस अंश होता है सेक्टर का कोण, तो यहाँ पे उनतीस नहीं दिया है, उसी के इर्द गिर्द आपका दिया है अट्ठाईस दशमलव नाइन फाइव अंश। यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी राइट होगा। उसके अलावा जो आपका discus throw, shot put and जो आपका शॉट पुट, डिस्कस थ्रो, एक और होता है हैमर थ्रो, इन तीनों में जो है चौंतीस दशमलव बानवे अंश होता है सेक्टर का कोण, लेकिन जेवलिन थ्रो में उनतीस अंश होता है। तो यहाँ पे अट्ठाईस दशमलव नौ पाँच अंश आपका राइट आंसर हो जाएगा। जेवलिन का जो भार होता है महिलाओं के लिए छः सौ ग्राम, पुरुषों के लिए आठ सौ ग्राम होता है। क्वेश्चन नंबर सेवन है कि एशियाई खेलों का प्रतीक चिन्ह क्या है? What is the symbol of Asian game? दोस्तों एशियाई खेलों का प्रतीक चिन्ह है पूरा उगता हुआ सूर्य एवं ग्यारह छल्ले, full rising sun and eleven rings. Question number आठ है, किसी वस्तु द्वारा तय की गई दूरी निर्भर करती है। The distance covered by an object depends on. तो दोस्तों किसी वस्तु द्वारा तय की गई दूरी उसके प्रारंभिक वेग पर निर्भर करती है, इनिशियल वेलोसिटी पर, कि आपका प्रारंभिक वेग कैसा है, किस तरीके से आपने जो प्रारंभिक वेग होता है, जो एक्सेलरेशन चरण होता है, इसमें कैसे आप एक्सटार्ट किए हैं, उस पर निर्भर करता है। क्वेश्चन नंबर नाइन है कि मानव शरीर में प्रधान ग्रंथि कौन सी है? Which is the main gland यानी master gland in human body कौन है दोस्तों? आप जानते हैं जो पिट्यूटरी ग्लैंड है वो सभी अंतःस्रावी ग्रंथियों का नियंत्रण करती है, इसलिए पीयूष ग्रंथि यानी पिट्यूटरी ग्लैंड को मास्टर ग्रंथि या प्रमुख ग्रंथि कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर टेन है कि शारीरिक शिक्षा के इतिहास में सिंधु घाटी सभ्यता की अवधि क्या है? The period of Indus Valley civilization in the history of physical education is. तो ये आपका बत्तीस सौ पचास ईसा पूर्व से पच्चीस सौ ईसा पूर्व तक माना जाता है शारीरिक शिक्षा के इतिहास में। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, निम्न में से कौन सा आंकड़ों का चित्र संबंधी प्रतिवेदन नहीं है? Which of the following is not graphical representation of data? तो यहाँ पे हिस्टोग्राम है, फ्रीक्वेंसी पॉलीगन है, ओजाइव है, बट आपका बाइनोमियल नहीं है, क्योंकि बाइनोमियल आंकड़ों का चित्र संबंधी प्रतिवेदन नहीं है। यह बाइनोमियल एक गणितीय व्यंजक है जिसमें धन चिन्ह या ऋण चिन्ह से जुड़े दो पद होते हैं। क्वेश्चन नंबर बारह है कि निम्न में से कौन सा स्वास्थ्य से संबंधित फिटनेस घटक है? Which of the following is a health related fitness component. तो हेल्थ रिलेटेड के अंतर्गत आपका पांच कंपोनेंट कौन कौन से आते हैं? Muscular strength, muscular endurance, cardio respiratory endurance, flexibility and body composition. तो यहाँ पे आप देख सकते हैं रिएक्शन एबिलिटी, एजिलिटी, स्पीड, ये तीनों motor skill related physical fitness related है। जबकि यहाँ पे पूछा क्या है? हेल्थ रिलेटेड फिजिकल फिटनेस, तो मस्कुलर एंड्योरेंस, जहाँ पे मसल शब्द आ जाएगा वहाँ हमेशा रहेगा हेल्थ रिलेटेड फिजिकल फिटनेस। ठीक है, मांसपेशियों की सहन शक्ति स्वास्थ्य से संबंधित जो है घटक है। यह वह बल है जिसमें आप जितना वजन उठा सकते हैं। मस्कुलर एंड्योरेंस क्या होता है? पेशी और पेशी समूह की वह क्षमता जो किसी क्रिया या अभ्यास को लंबे समय तक थकान की स्थिति में भी करने में सहायक हो, जैसे cross country, pull ups, sit ups आदि। क्वेश्चन नंबर तेरह है कि शारीरिक एवं बौद्धिक प्रदर्शन करने को निम्न में से कौन सा तत्परता के विभिन्न स्तर को दर्शाता है? तत्परता मतलब जागरूक होना। Which of the following indicates different levels of readiness to perform physical and intellectual task. तो दोस्तों रेडीनेस आप कब होंगे? जब आप जागरूक होंगे, अलर्टनेस आप में होगा। यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा आपका जागृति यानी कि अलर्टनेस, ऑप्शन नंबर सी। इस प्रकार के क्वेश्चन इस समय पूछे जा रहे हैं। क्वेश्चन नंबर चौदह है, खेलों में उच्च प्रदर्शन हेतु किस स्तर की व्यग्रता की आवश्यकता होती है? What level of anxiety is required for high performance in sports. तो दोस्तों इसमें जो एंजाइटी लेवल है, चिंता स्तर है, जो आपका व्यग्रता है, वह आपका न बहुत ज़्यादा होना चाहिए न कम होना चाहिए। आपको ये चिंता होना चाहिए कि हमको कार्य करना है, सही ढंग से संपन्न करना है, यानी ऑप्टिमम लेवल होना चाहिए। ऑप्टिमम लेवल जिसे इष्टतम स्तर कहते हैं। ऑप्टिमम लेवल का मतलब कि न ज़्यादा न कम, मध्यम स्तर का होना चाहिए।
क्वेश्चन नंबर पंद्रह है कि हथेली को आगे या ऊपर की ओर घूमने को कहते हैं। Rotating the palm forward or upward is called. तो फॉरवर्ड अपवर्ड है तो आपका सुपाइनेशन होगा, आपका डाउनवर्ड होता तो प्रोनेशन होता। तो यहाँ पे supination is the correct answer हो जाएगा क्वेश्चन नंबर पंद्रह का। अगर यानी कि जो पीठ के बल लेटना, हथेली ऊपर की ओर आसमान को फेस करना, ये आपका हो जाएगा सुपाइनेशन। पेट के बल लेटना है, हथेली नीचे की ओर जमीन की ओर फेस करेगी तो वहाँ पे प्रोनेशन हो जाएगा। यहाँ पे इस प्रकार के क्वेश्चन पूछा गया था उत्तराखंड एलटी ग्रेड में। इन्वर्जन क्या होगा? पैरों की उंगलियों को अंदर की तरफ यानी इनवर्ड डायरेक्शन में होना, इनसाइड होना। और एक एक्सवर्जन क्या होता है? पैरों की उंगलियों को ऊपर की तरफ होना, बाहर की तरफ, आउटवर्ड। लेकिन जो प्लांटर फ्लेक्शन और डॉर्सी फ्लेक्शन होता है, तो डॉर्सी फ्लेक्शन में क्या होता है कि आप टखने के ऊपर खड़े होते हैं, टखने पर जो है आपकी जो उंगलियां होती हैं ऊपर की तरफ उठी होती हैं, यानी कि अपवर्ड और डाउनवर्ड इसमें प्रयोग होगा। अपवर्ड ऊपर की तरफ होंगी तो उसे हम डॉर्सीफ्लेक्शन कहेंगे, वही उंगलियां टखने पर नीचे की तरफ होंगी तो उसे हम कहेंगे प्लांटर फ्लेक्शन। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सोलह है कि मानव शरीर की अस्थियां किस आधार पर वर्गीकृत की जाती हैं? Bones of human body are classified on what basis. तो दोस्तों किस बेसिस पर किया गया है? तो अस्थियों का वर्गीकरण क्लासिफिकेशन जो है आकार और आकृति के आधार पर किया गया है, यानी परिमाण और आकार के आधार पर। यहाँ पे आकार आकृति, परिमाण का मतलब आकार होगा, आकृति तो साइज एंड शेप। ठीक है, आप ध्यान रखिएगा साइज एंड शेप यानी परिमाण व आकार के आधार पर। कितने भागों में डिवाइड किया गया है? पांच भागों में, जैसे long bone, short bone, flat bone, irregular bone, sesamoid bone. Long bone के अंतर्गत जो है लंबी अस्थियाँ आती हैं जो हाथे पैरों जैसे humerus, radius, ulna, femur, tibia, fibula, ये लीवर का काम करती हैं। और इसी में जो है अस्थि मज्जा बोन मैरो होता है, ये बीच में खोखला भाग होता है जिसे हैवर्सियन नाल कहते हैं, उसी में अस्थि मज्जा यानी बोन मैरो होता है जिससे रक्त का निर्माण होता है। दूसरा होता है शॉर्ट बोन, जो हमारे कलाई और टखने यानी कि कार्पस और टार्सस बोन होती हैं, जो संबंधित अंगों को ताकत प्रदान करती हैं। ये ऊपर से कठोर तथा भीतर से खोखली या तिकोनी होती हैं। तीसरा होता है फ्लैट बोन, जो जहाँ पे सुरक्षा की आवश्यकता होती है वहाँ पे होती है, जैसे हमारा कपाल, स्कल, पसलियाँ और स्कैपुला। तो चौथा होता है बेडौल या अव्यवस्थित, जिसे हम इरेगुलर बोन कहते हैं, जो चेहरे की कुछ हड्डी और रीढ़ की हड्डियाँ होती हैं। दोस्तों ये नॉन एक्सियल होती हैं, जैसे कि पूछा हुआ था क्वेश्चन। पांचवा होता है सीसामॉइड बोन, जो कंडरा में यानी कि टेंडन में जोड़ों पर विकसित होती हैं, जोड़ों के आसपास। इसमें पटेला बेस्ट एग्जाम्पल है।
क्वेश्चन नंबर सत्रह है, चार गुणे चार सौ मीटर रिले दौड़ में दूसरी लेन की टीम के लिए कितनी स्ट्रैगर की दूरी होगी? What will be the stagger distance for the team in the second lane in four by four hundred metre relay race? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, दस दशमलव पाँच सात मीटर। रिले रेस का अलग से मैं वीडियो बनाऊंगी तो उसमें डिटेल में मैं समझा दूंगी, ठीक है। क्वेश्चन नंबर अठारह है, आधुनिक ओलंपिक के जन्मदाता पियरे डी कुबर्टिन का संबंध है। Pierre de Coubertin the founder of modern Olympic belongs to, तो कहाँ से बिलोंग करते हैं? तो फ्रांस देश से, जो आधुनिक ओलंपिक समिति के संस्थापक भी हैं। तेईस जून अठारह सौ चौरानवे में इन्होंने किया था और उसके बाद अठारह सौ छियानवे में प्रथम आधुनिक ओलंपिक खेल संपन्न कराया गया था। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, हृदय के दाएं निलय से रक्त को शुद्ध करने के लिए किस धमनी द्वारा फेफड़ों तक ले जाया जाता है? Which artery carries purified blood from the right ventricle of the heart to the lungs? तो दोस्तों यह रक्त को शुद्ध करने के लिए, जैसे कि आप जानते हैं हृदय के चार भाग होते हैं, ऊपर के दो भाग को अलिंद यानी कि आर्टरीज, आर्टिकुलर आर्टरी, दोस्तों आर्टरी आपको धमनी को कहा जाता है, आरटीएम बोला जाता है, अलिंद को इंग्लिश में आरटीएम बोला जाता है और निलय को वेंट्रिकल बोला जाता है। तो ऊपर के दो भाग को हम अलिंद आरटीएम बोलते हैं और नीचे के दो भाग को निलय। तो हृदय के जो दायां भाग होता है उसमें अशुद्ध रक्त बहता है और बाएं भाग में शुद्ध रक्त बहता है। तो दायां भाग जैसे कि आप जानते हैं दाएं अलिंद जो होता है उसमें से सुपीरियर वेना कावा यानी कि और इंफीरियर वेना कावा शिराओं के द्वारा अशुद्ध रक्त को दाएं अलिंद में लाकर छोड़ा जाता है। फिर दाएं अलिंद से दाएं निलय में जाता है अशुद्ध रक्त। फिर अशुद्ध रक्त दाएं निलय से पल्मोनरी धमनी के रास्ते जाता है फेफड़ों में शुद्ध होने के लिए। वहाँ शुद्ध होकर के ऑक्सीजन युक्त होकर के पल्मोनरी शिराओं के रास्ते फिर जाता है कहाँ पे? दाएं अलिंद में, क्योंकि दाएं भाग में शुद्ध रक्त बहता है। और दाएं अलिंद से दाएं निलय में जाता है और दाएं निलय से एरोटिक वाल्व के रास्ते महाधमनी एरोटा से होता हुआ समस्त शरीर के भागों में भेज दिया जाता है। यहाँ पे शुद्ध रक्त, अशुद्ध रक्त जो होता है शुद्ध होने के लिए फेफड़ों में किस धमनी के द्वारा जाता है? तो पल्मोनरी धमनी के द्वारा, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे राइट आंसर होगा।
क्वेश्चन नंबर बीस है, लीग टूर्नामेंट के अंतर्गत साइकिल विधि द्वारा आठ टीमों के बीच कुल मैचों की संख्या होती है। लीग टूर्नामेंट जो है, what will be the total number of matches between eight team under the league combination competition by cycle method. तो यहाँ पे जो लीग टूर्नामेंट दो प्रकार का होता है, सिंगल लीग, डबल लीग। इसमें फिक्सर डालने की तीन विधियाँ होती हैं, cycle, tabular and staircase method. तो सभी में जो टीमों की संख्या ज्ञात करने का सूत्र होता है सेम होता है, N N minus one upon two. क्या होता है, N N minus one upon two. तो यहाँ पे क्या है दोस्तों, आपका क्या है, आठ टीम है, तो आठ माइनस वन अपान टू क्या हो जाएगा, आठ गुणे सात अपान टू, यानी कि छप्पन अपान टू, अट्ठाईस दूना छप्पन हो जाएगा। इस प्रकार अट्ठाईस आपका आंसर हो जाएगा। यहाँ पे क्या हो जाएगा, लीग प्रतियोगिता के अंतर्गत साइकिल विधि द्वारा आठ टीमों के बीच कुल मैचों की संख्या कितनी होगी, तो कितना होगा, अट्ठाईस। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, एंड क्वेश्चन नंबर इक्कीस है कि पानी में घुलनशील विटामिन कौन सा है, which is the water soluble vitamin. तो दो भागों में बांटा गया है, water soluble and fat soluble. Water soluble यानी पानी में घुलनशील बी, सी और एच होता है, और जो वसा में घुलनशील फैट सोल्यूबल विटामिन होता है कीडा, के ई डी ए होता है। तो यहाँ पे बी, ई, सी और एच में से कौन दिखाई दे रहा है आपको, C, option number B, vitamin C. ये क्या है, वाटर सोल्यूबल है। क्वेश्चन नंबर बाईस है, दार्शनिक शोध को यह भी कहा जाता है, philosophical research is also called. तो दोस्तों दार्शनिक शोध को हम संकल्पनात्मक शोध भी कहते हैं, संकल्पनात्मक शोध यानी कि कॉन्सेप्चुअल रिसर्च भी कहते हैं। क्वेश्चन नंबर तेईस है, खेलों के पुनरावृत्ति सिद्धांत को किसने प्रस्तावित किया था? Who propose the recapitulatory theory of game. तो दोस्तों पुनः अवलोकन या पुनर्कथन या पुनरावृत्ति जिसे रिकैपिचुलेटरी थ्योरी कहते हैं, इसको प्रपोज्ड यानी कि प्रस्तावित किया था G Stanley Hall. Option number B यहाँ पे राइट आंसर होगा।
जी स्टेनली हॉल, जिसमें पूर्व अनुभवों को पुनः अनुभव करना होता है। पूर्व अनुभवों को यानी कि खेलों की पुनरावृत्ति सिद्धांत जी स्टेनली द्वारा हॉल द्वारा प्रस्तावित किया गया। इनके अनुसार बालक अपने भविष्य का पूर्वाभ्यास नहीं करता, बल्कि अपने सामाजिक अतीत को दोहराता है। इस प्रकार खेल अतीत को दोहराने की क्रिया है, न कि भविष्य के लिए पूर्वानुमान। ठीक है, जैसा कि आप जानते हैं, अतिरिक्त शक्ति धारणा, अविशेष ऊर्जा का सिद्धांत सरप्लस एनर्जी थ्योरी को दिया है हर्बर्ट स्पेंसर और सीलर ने। भविष्यदर्शी या पूर्वानुमानित धारणा एंटीसिपेटरी थ्योरी को दिया है कार्ल ग्रूस ने। मनोरंजन, मनोरंजनात्मक यानी recreational theory Lord Kames G W Patrick ने दिया है। मनोविश्लेषण धारणा साइको एनालिटिक थ्योरी सिगमंड फ्रॉयड ने दिया है। रेचन विरेचन मनोभावों या कैथेटिक थ्योरी जिसे शुद्धिकरण की धारणा भी कहते हैं अरस्तु ने दिया है। सोशल थ्योरी सामाजिक धारणा को भी अरस्तु ने दिया है। प्ले is life यानी खेल ही जीवन है सिद्धांत दिया है जॉन डीवी ने। एंड, uh, सहज प्रवृत्ति इंस्टिंक्ट प्रैक्टिस थ्योरी दिया है मैकडूगल ने। क्वेश्चन नंबर चौबीस है, क्रमाकुंचन होता है पेरिस्टालसिस अक्योर्स इन। पेरिस्टालसिस यानी क्रमाकुंचन जो गति होती है वो कहाँ पे होती है दोस्तों? जब हम खाना मुख में डालते हैं उसके बाद हमारे कहाँ जाता है? मुख गुहा के बाद आइसोफेगस जो हमारी भोजन नली होती है वहाँ जाता है। तो भोजन नली में ऐसे ही नहीं चला जाता है अमाशय में। भोजन नली के बाद वो कहाँ जाता है? अमाशय यानी पेट में। तो वहाँ पेट तक पहुँचता कैसे है अमाशय तक? तो उसमें एक क्रमाकुंचन गति होती है जिसके कारण भोजन जो है खिसक करके अमाशय यानी कि स्टोमच तक जाता है। तो यहाँ पे होता है आइसोफेगस में, ठीक है, इसोफेगस यानी भोजन नली में क्रमाकुंचन गति होता है, ठीक है। तो जो पेशियों में क्रम क्रमशः जो है अरीय सममित संकुचन एवं विश्रांति होती रहती है जो तरंग की तरह आगे बढ़ती है। आंतों में यह गति क्रमाकुंचन कहलाती है, पेरिस्टाल्टिक। यह गति हमारे पाचक नाल में ग्रास नली से लेकर मलाशय तक होती रहती है। तो कहाँ से प्रारंभ होती है? तो ये जो गति होती है हमारे जो पेरिस्टाल्टिक क्रमाकुंचन गति होती है, भोजन नली से प्रारंभ होकर के मलाशय तक, रेक्टम तक, मल बाहर आने तक ये गति होती है, जिसे खाया हुआ या पचित आहार निरंतर अग्रसर आगे बढ़ता रहता है, ठीक है, एक जगह रुकता नहीं है। तो ये क्रमाकुंचन गति के द्वारा ही भोजन एक स्थान से दूसरे स्थान पर, एक जगह से दूसरे जगह पर जाता है। क्वेश्चन नंबर पच्चीस है, Netaji Subhash National Institute of Sports Patiala का उद्घाटन किसके द्वारा किया गया था? Netaji Subhash National Institute of Sports Patiala was inaugurated by whom? तो दोस्तों यह उद्घाटन किया गया था डॉक्टर के एल श्रीमाली के द्वारा।
किसके द्वारा? डॉक्टर के तत्कालीन शिक्षा मंत्री डॉक्टर के एल श्रीमाली ने सात मई उन्नीस सौ इकसठ को national institute of sports Patiala का उद्घाटन किया था। नेताजी सुभाष चंद्र बोस की छिहत्तरवीं जयंती पर इस खेल संस्था का नाम Netaji Subhash national institute of sports कर दिया गया था। क्वेश्चन नंबर छब्बीस है, डेकाथलॉन स्पर्धा को कुल कितने दिन में खिलाड़ी पूरा करता है? In how many days does a player complete the decathlon event? तो दोस्तों जो डेकाथलॉन होता है, डेकाथलॉन, हेप्टाथलॉन, पेंटाथलॉन, ट्राइथलॉन, इसको कंबाइंड इवेंट्स कहा जाता है। जिन चारों के बारे में मैंने अच्छे से एथलेटिक्स वाले Playlist में जाइए, मैंने ट्रिक के साथ बताया हुआ है, जो किसी को याद नहीं होता, मेरा वीडियो देखने के बाद आपको हमेशा के लिए याद हो जाएगा। तो जो डेकाथलॉन होता है पुरुषों के लिए होता है, ये दो दिन में संपन्न होता है। तो कितने दिन में पूरा होता है? दो दिन में, ठीक है। प्रथम दिन पाँच इवेंट और दूसरे दिन पाँच इवेंट, यानी कुल दस इवेंट होता है इसमें, जिसमें से कुल दस इवेंट्स होता है, जिसमें चार ट्रैक, चार ट्रैक इवेंट और छः फील्ड इवेंट। जिसमें से प्रथम दिन और दूसरे दिन दोनों का मैंने ट्रिक बनाया हुआ है। प्रथम दिन का ट्रिक है सौ मीटर का लंबा शर्ट पहन के ऊंची कद से चार सौ मीटर दौड़ा, यानी सौ मीटर का लंबा शर्ट, यानी पहला दिन सीरियल बाई से स्पर्धा है, पहले दिन का सौ मीटर लंबा शर्ट यानी सौ मीटर दौड़, लंबा से लंबी कूद, शर्ट से साठ फुट पहन के ऊंची कद से यानी ऊंची कूद और चार सौ मीटर दौड़ा यानी कि चार सौ मीटर दौड़, यानी कि प्रथम दिन में लंबी सौ मीटर दौड़, लंबी कूद, साठ फुट, ऊंची कूद, चार सौ मीटर दौड़। और दूसरे दिन का स्पर्धा पाँच कौन है, इसका ट्रिक है दूसरे दिन का कि सौ मीटर का हर्डल लेकर डी पोजे पंद्रह सौ मीटर दौड़ा, यानी सौ मीटर का हर्डल यानी कि सौ मीटर बाधा दौड़ दूसरे दिन का प्रथम इवेंट। और डी पोजे, डी से हो जाएगा डिस्कस थ्रो, पो से पोल वाल्ट, जे से जेवलिन थ्रो, अब पंद्रह सौ मीटर दौड़ा यानी पंद्रह सौ मीटर दौड़, ठीक है। इस प्रकार मैंने ट्रिक से बताया हुआ है, आप उसको जरूर देखिए। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस है, सौ मीटर दौड़ में वायु का वेग कितने समय के लिए मापा जाता है? For how much time the wind velocity measured in hundred metre race. तो दोस्तों विंड गेज के द्वारा हवा का वेग मापा जाता है, वो भी हवा का जो वेग है वह सौ दो सौ मीटर दौड़, सौ दो सौ मीटर दौड़, सौ एक सौ दस मीटर बाधा दौड़ और लंबी और ट्रिपल जंप, लंबी कूद और ट्रिपल जंप में मापा जाता है। तो सौ दो सौ मीटर दौड़ में हवा का वेग जो है दस सेकेंड में मापा जाता है।
ठीक है, कितने समय के लिए? दस सेकेंड के लिए। ऑप्शन नंबर बी राइट होगा। वही भी आपको देगा सौ, एक सौ दस मीटर बाधा दौड़ में हवा का वेग कितनी देर के लिए मापा जाता है? तो तेरह सेकेंड के लिए, क्योंकि बाधा थोड़ा देर लगेगा। ठीक है, इस ट्रिक से याद करिएगा। और लंबी कूद और यानी लॉन्ग जंप और ट्रिपल जंप, यानी जंप कर रहा है उसे जल्दी हो जा रहा है तो पाँच सेकेंड में, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस है, ओलंपिक के प्रतीक चिन्ह में बना पीला छल्ला किस महाद्वीप का प्रतिनिधित्व करता है? The yellow rings in the Olympic emblem represents which continent. दोस्तों, जैसे कि आप जानते हैं, हमारे ओलंपिक प्रतीक चिन्ह तिरंगा झंडा ओलंपिक झंडे को बनाया था पियरे डी कुबर्टिन ने उन्नीस सौ तेरह में। सबसे पहले फहराया गया उन्नीस सौ बीस एंटवर्प ओलंपिक में। इसमें जो डब्लू आकार के पांच छल्ले बने हुए हैं, ठीक है, डब्लू आकार के पांच छल्ले बने हुए हैं, नीला, पीला, काला, हरा, लाल। ठीक है, इस प्रकार के डब्लू आकार के छल्ले बने हुए हैं, नीला, पीला, काला, हरा, लाल। जिसमें से नीला यूरोप महाद्वीप का प्रतीक, पीला एशिया महाद्वीप का प्रतीक, काला अफ्रीका महाद्वीप का प्रतीक, हरा ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप का प्रतीक, लाल अमेरिका महाद्वीप का प्रतीक है। तो यहाँ पे कौन सा पूछा है? पीला छल्ला किस महाद्वीप का प्रतीक है? तो पीला एशिया महाद्वीप का प्रतीक है। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर उनतीस है, अकृत परिकल्पना को यह भी कहते हैं, null hypothesis is also called. तो अकृत परिकल्पना को हम अंतर्हीन या अंतर्रहित परिकल्पना कहते हैं, नॉन जीरो हाइपोथेसिस। नहीं, यानी कि नल शब्द का अर्थ है कि एक सामान्य रूप से स्वीकृत तथ्य की शोधकर्ता इसे रद्द करने के लिए काम करते हैं। इसका अर्थ यह नहीं कि यह कथन शून्य है, अर्थात कुछ भी नहीं। स्वयं शायद इस शब्द को अशक्त परिकल्पना कहा जाना चाहिए क्योंकि इसमें क्रम कम भ्रम हो सकता है। क्वेश्चन नंबर तीस है, मोटेपन का मापन निम्नलिखित द्वारा होता है। ओबेसिटी इज मेजर्ड बाय, ये क्वेश्चन पूछा हुआ था कि कितना दबाव होता है, तो दस पॉइंट कुछ मिलीमीटर होता है। तो यहाँ पे स्किन फोल्ड कैलिपर जो है आपका फैट मेजर करता है, मोटेपन ओबेसिटी को मापता है। क्वेश्चन नंबर इकतीस है कि स्नायु का खींचना कहलाता है, stretching of a ligament is called. Ligament जो है वो दो हड्डियों को जोड़ों पर जोड़ता है और जो टेंडन होता है वो मांसपेशियों, कंकाल मांसपेशियों को हड्डियों से जोड़ता है। तो लिगामेंट की चोट को, खिंचाव को हम स्प्रेन यानी कि मोच कहते हैं और मांसपेशी या टेंडन के खिंचाव को हम स्ट्रेन या खिंचाव कहते हैं। ठीक है, दोनों को याद रखिएगा।
क्वेश्चन नंबर बत्तीस है, दो मध्यमानों की तुलना के लिए सार्थकता परीक्षण कहा जाता है। The significance test for comparing two means is called. तो दो मध्यमानों की तुलना के लिए सार्थकता परीक्षण को हम क्या कहते हैं? तो इसे कहा जाता है टी टेस्ट। क्या कहा जाता है? T test. टी टेस्ट एक प्रकार का अनुमानात्मक आंकड़ा है जिसका उपयोग यह निर्धारित करने के लिए किया जाता है कि क्या दो समूहों के साधनों के बीच एक महत्वपूर्ण अंतर है जो कुछ विशेषताओं से संबंधित हो सकता है। क्वेश्चन नंबर तैंतीस है कि आइसोमेट्रिक कंट्रक्शन में पेशियां क्या होती हैं? सिकुड़ती हैं? नहीं। लंबी होती है? नहीं। जितनी लंबी होती है उतनी ही सिकुड़ती है? नहीं। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, नहीं सिकुड़ती है नहीं फैलती है, नाइदर कंट्रैक्ट नॉर स्ट्रेच। तो इससे भी संबंधित क्वेश्चन पूछा था दोस्तों, आपका क्वेश्चन कहाँ से आएगा? जो आपके सिलेबस में है वहीं से तो आएगा, आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, बस आपको डेली बेसिस पर प्रैक्टिस करना है, ठीक है। तो आइसोमेट्रिक मतलब आइसो मतलब सेम, मेट्रिक मतलब तनाव, यानी सेम तनाव। इससे क्वेश्चन स्टेटमेंट्स बेस पर उत्तराखंड एल टी ग्रेड में दो तीन तो आया था, जैसा कि मैंने प्रैक्टिस करा दिया है, हल करा दिया है। तो जो भी तीन चार क्वेश्चन उसमें कन्फ्यूजन है, आंसर की आते ही मैं उसमें करा दूंगी अच्छे से। दोस्तों एक क्वेश्चन था खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम, जिसका मैंने उत्तर खेलो इंडिया समझ करके दो हज़ार अठारह दिया है, बट खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी है तो वहाँ पे दो हज़ार बीस में शुरू हुआ था, याद रखिएगा। उस क्वेश्चन का आंसर मैंने जल्दबाजी में अच्छे से पढ़ नहीं पाया था, उसको खेलो इंडिया पढ़ लिया था, जबकि वहाँ पे पूछा है Khelo India university game. Khelo India university game भी खेलो इंडिया के अंतर्गत ही आता है, बट खेलो इंडिया की शुरुआत सत्रह अठारह में हुआ, लेकिन खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी की स्टार्ट दो हज़ार बीस में हुआ। तो यहाँ पे हम बात कर रहे हैं आइसोमेट्रिक कंट्रक्शन। आइसो मतलब सेम, मेट्रिक मतलब तनाव, सेम तनाव जिसे उन्नीस सौ चौबीस चौवन में हेटिंगर और मुलर ने खोजा था, जिसमें कोई गति नहीं होती, कार्य होता दिखाई नहीं देता, पेशियों की लंबाई कोई चेंज नहीं होता, जैसे दीवार को धक्का मारना। लगातार आइसोमेट्रिक अभ्यास करने से शरीर का तापमान वृद्धि होता है और प्रतिदिन करने से पेशियों की आकृति और आकार में परिवर्तन हो जाता है। दूसरा होता है आइसोटोनिक, जिसकी खोज उन्नीस सौ सॉरी दोस्तों हेटिंगर आइसोमेट्रिक की खोज उन्नीस सौ तिरपन में हेटिंगर मुलर ने किया था। आइसोटोनिक की खोज उन्नीस सौ चौवन में ली डोने ने और आइसोकाइनेटिक की खोज उन्नीस सौ अड़सठ में जेम्स पिराइन ने। ये अकॉर्डिंग टू एस एन सिंह के बुक के अकॉर्डिंग है, ठीक है। तो आइसोटोनिक का मतलब होता है सेम तनाव, जिसमें पेशी छोटी बड़ी होती है। ये दो प्रकार की होती है, कंसेंट्रिक, इसेंट्रिक। जब छोटी होती है तो उसे कंसेंट्रिक कंट्रक्शन कहते हैं, जब लंबी होती है तो उसे इसेंट्रिक कंट्रक्शन कहते हैं। और आइसोटोनिक शक्ति प्राप्त करने की सर्वोत्तम विधि है, इसमें कैलिस्थेनिक व्यायाम, एक ही स्थान पर दौड़ना, वेट प्रशिक्षण, मेडिसिन बॉल थ्रो आदि आते हैं। और तीसरा होता है आइसोकाइनेटिक। आइसो मतलब सेम, काइनेटिक मतलब गति, यानी सेम गति।
जिसको जेम्स पेराइन ने उन्नीस सौ अड़सठ में खोजा था। ये मशीनों की सहायता से किया जाता है। ये पानी वाले खेलों जैसे कि रोइंग, नाव खेलना, तैरना आदि में ज़्यादा होता है। क्वेश्चन नंबर चौंतीस है, किस विख्यात हॉकी खिलाड़ी द्वारा गोल्डन हैट्रिक पुस्तक लिखी गई? Which famous hockey player wrote the book Golden Hattrick? दोस्तों इसको लिखा है Balbir Singh, option number C, Balbir Singh ने लिखा है। हॉकी के खिलाड़ी जिन्होंने ओलंपिक में सर्वाधिक गोल किए थे। क्वेश्चन नंबर पैंतीस है कि खेलों से संबंधित उत्तम गतिविधियाँ करने के लिए शरीर के विभिन्न अवयवों का सामंजस्य बनाने की योग्यता को कहते हैं। The ability to coordinate various body parts of perform perfect sports activities is called. दोस्तों बॉडी पार्ट सभी अंगों का, आँख, कान एंड हाथ, दिमाग, सभी का जो सामंजस्य होता है उसे हम युग्मन योग्यता, कपलिंग एबिलिटी कहते हैं। जैसा कि आप जानते हैं ये कोऑर्डिनेशन के अंतर्गत आता है। जो समन्वय योग्यता होता है, एजिलिटी या फुर्ती का ही आधुनिक नाम है। समन्वय योग्यता जो है सेंट्रल नर्वस सिस्टम के क्रिया के आधार पर कार्य करता है, जिसमें सात प्रकार होते हैं। एडाप्टेशन एबिलिटी अनुकूलन योग्यता, बैलेंस एबिलिटी संतुलन योग्यता, क्यूपलिंग एबिलिटी युग्मन योग्यता, डिफरेंशिएशन एबिलिटी पृथक्करण की योग्यता, रिदमिक एबिलिटी तालमेल योग्यता, रिएक्शन एबिलिटी प्रतिक्रिया योग्यता, ओरिएंटेशन एबिलिटी निर्धारण योग्यता। इन सभी के बारे में आप डिटेल में जानना चाहते हैं तो आप कोऑर्डिनेशन एबिलिटी यानी कि जो स्पोर्ट ट्रेनिंग के Playlist में जाइए, वहाँ पे आपको strength, endurance, flexibility, speed, coordination, इन सभी पांचों के बारे में अच्छे से बताया गया है, वहाँ पे जाके देख सकते हैं। तो यहाँ पे जो ऑप्शन दिया हुआ है कपलिंग एबिलिटी आपका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर छत्तीस है, लो बैक पेन के निदान व उपचार के लिए कौन सा परीक्षण विकसित हुआ? Which test was developed for diagnosis and treatment of low back pain? तो दोस्तों लो बैक पेन के लिए परीक्षण विकसित हुआ क्रॉस वेबर टेस्ट। ठीक है, क्रॉस वेबर शक्ति परीक्षण, cross Weber strength test, option number A यहाँ पे राइट होगा। ठीक है, जिसको, जिसमें छः टेस्ट आइटम्स आते हैं, इसके बारे में मैंने डिटेल में बताया हुआ है। टेस्ट मैनेजमेंट एंड इवोल्यूशन की Playlist में जाइए, वहाँ सभी चीज़ें मिल जाएंगी। क्वेश्चन नंबर सैंतीस है, निम्न में से कौन सा योग शुद्धि से संबंधित है? Which of the following yoga is related to purification? तो यहाँ पे जो शुद्धि से संबंधित है वो है हमारा हठ योग।
कौन है? हठ योग। यानी भौतिक व मानसिक पवित्रता व संतुलन प्राप्त करने के लिए हठ योग एक साधन है। खान पान की आदतों के कारण शरीर में एकत्र हुए टॉक्सिन व गंदगी को दूर करने के लिए हठ योग किया जाता है। जब टॉक्सिन निकल जाता है तो शरीर पवित्रता की स्थिति में पहुँच जाता है, जिससे आंतरिक हिस्सों की कार्यक्षमता में संतुलन आ जाता है। जैसा कि योग जो है सात प्रकार के होते हैं, जैसे कि जो हठ योग है शारीरिक और मानसिक शुद्धि प्राप्त करने के वाला योग होता है। जो भक्ति योग है वह सघन सघन भक्ति करने का योग है। जो राजयोग है वह मन के जागृत तथा ज्ञान केंद्रों के जगाने का केंद्र है, जैसे कि महर्षि पतंजलि ने अपने योग सूत्र में बताया है। और जो कर्म योग है, जिसमें भगवत गीता में योग कर्म सुकौशलम बताया हुआ है, कर्म करने का योग, भगवत गीता में कर्म योग के बारे में ज़्यादा बताया गया है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर अड़तीस है, निम्न में से न्यूरॉन की कौन प्रकार कौन सी है? Which of the following is not type, कौन सी नहीं है दोस्तों, इसमें मिस्टेक मत कीजिएगा। निम्न में से न्यूरॉन की प्रकार कौन सी नहीं है? Which of the following is not a type of neuron, यहाँ पे कौन नहीं है? तो न्यूरॉन तीन प्रकार के होते हैं, motor neuron, sensory neuron, intermediate neuron. यहाँ पे motor neuron, sensory neuron, intermediate neuron, ये तीनों न्यूरॉन के प्रकार हैं और स्टैटिक नहीं है, स्टैटिक नहीं है। जैसे कि दोस्तों हमारा जो न्यूरॉन है मुख्य रूप से कार्य के आधार पर तीन भागों में बांटा गया है। सेंसरी न्यूरॉन यानी कि जिसे हम ऑफ्रिएंट न्यूरॉन कहते हैं। दोस्तों ये जो है संवेदी न्यूरॉन, जो सेंसरी न्यूरॉन होता है, हमारे जो ज्ञानेंद्रियां होता है, सेंसरी आर्गन होता है, कान, नाक, मुंह, त्वचा, जीभ, इन सभी से जो इम्पल्स होते हैं, संवेग होते हैं, संदेश होते हैं, उन सबों को ज्ञानेंद्रियों के द्वारा मस्तिष्क और मेरुरज्जु के तक पहुंचाते हैं। वहाँ पे कैलकुलेशन होता है, क्रिया होता है मस्तिष्क के द्वारा, फिर उन सूचनाओं को हमारे पेशियों तक, अंगों तक कौन पहुंचाता है? मोटर न्यूरॉन। फिर जो मोटर न्यूरॉन दूसरा होता है इफ्रिएंट, जो क्या करता है, संदेशों अथवा उद्दीपनों को सेंट्रल नर्वस सिस्टम से यानी कि मस्तिष्क मेरुरज्जु से शरीर के विभिन्न कार्यकारी अंगों पेशियों तक ले जाते हैं और इसके परिणाम स्वरूप पेशियां क्या करती हैं, कार्य करती हैं। फॉर एग्जाम्पल, आपने देखा कि आपको कहा गया कि तुम उस पुस्तक को उठाकर वहाँ रख दो, तो आपकी ज्ञानेंद्रिय ने क्या सुना, पुस्तक को उठाने वाला जो शब्द है वो हमारे मस्तिष्क और मेरुरज्जु तक पहुंचाया। कौन पहुंचाया? सेंसरी ऑर्गन, सेंसरी न्यूरॉन यानी संवेदी न्यूरॉन। फिर मस्तिष्क ने निर्णय लिया कि नहीं, हमको ये पुस्तक को उठाना है, फिर वहाँ पे रखना है। तो जो मस्तिष्क कैलकुलेट करता है कि निर्णय लेता है, उस निर्णय को हमारे मोटर न्यूरॉन के माध्यम से पेशियों तक ले जाता है। फिर पेशी जो है हम हाथ के द्वारा उस पुस्तक को उठाते हैं, फिर दूसरे जगह रखते हैं। इस प्रकार कार्य करता है। और तीसरा होता है इंटरमीडिएट न्यूरॉन, जो पूरी तरह सीएनएस में स्थित यानी सेंट्रल नर्वस सिस्टम में स्थित होता है, उनका बाहरी वातावरण से कोई संपर्क नहीं होता। ठीक है, तो जो पैरालिसिस होते हैं, जो ये न्यूरॉन्स होते हैं, ये कार्य करना बंद कर देते हैं जिस अंग में, वो अंग पैरालाइज हो जाता है, बिना काम का हो जाता है। क्वेश्चन नंबर उनतालीस है, किसी वस्तु की न्यूनतम शक्ति को मापने के लिए किया गया प्रशिक्षण है। The test designed the measure the minimum force exerted by an object is. तो किसी वस्तु की न्यूनतम शक्ति को मापने के लिए तैयार किया गया प्रशिक्षण है cross Weber test. Cross Weber test दोस्तों ये ऐसा क्वेश्चन है क्रॉस वेबर टेस्ट कि हर एग्जाम में पूछा ही जाता है। ठीक है, तो न्यूनतम यानी मिनिमम मस्कुलर फिटनेस को यह मापने के लिए तैयार किया गया है cross Weber test. Question number चालीस है कि मस्तिष्क के अध्ययन के लिए मनोविज्ञान शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया? Who first use the term psychology for the study of the mind. दोस्तों मस्तिष्क के अध्ययन के लिए मनोविज्ञान शब्द का सबसे पहले प्रयोग किया। जैसे कि आप जानते हैं मनोविज्ञान के जनक जो है विलियम वुंट को कहा जाता है, लेकिन सबसे पहले इस शब्द का मनोविज्ञान शब्द का प्रयोग किया रुडोल्फ गोइकिल ने। किसने किया? रुडोल्फ गोइकिल ने। सबसे पहले मनोविज्ञान को आत्मा का विज्ञान, फिर मन का विज्ञान, फिर चेतना का विज्ञान, तब इसको व्यवहार का विज्ञान कहा गया। इसको आत्मा का विज्ञान अरस्तु, प्लेटो, डेकार्ट ने कहा सोलहवीं शताब्दी में। इसको मन मस्तिष्क का विज्ञान पोम्पोनोलॉजी ने कहा सत्रहवीं शताब्दी में। चेतना का विज्ञान उन्नीसवीं शताब्दी में विलियम वुंट, विलियम जेम्स ने कहा। व्यवहार का विज्ञान बीसवीं शताब्दी में Watson, Woodworth, Skinner, Thorndike, McDougall ने कहा। और निश्चित या शुद्ध मनोविज्ञान के जनक हैं वाटसन, या व्यवहारिक मनोविज्ञान के जनक हैं वाटसन, याद रखिएगा। मनोविज्ञान के जनक या प्रयोगात्मक मनोविज्ञान या व्यवहारिक मनोविज्ञान के जनक हैं विलियम वुंट। और आधुनिक मनोविज्ञान के जनक हैं विलियम जेम्स। खेल मनोविज्ञान के पिता हैं कोलमैन ग्रिफिथ। शिक्षा मनोविज्ञान के पिता हैं थॉर्नडाइक। व्यवहारवाद के जन्मदाता हैं वाटसन, याद रखिएगा। और कैलिस्थेनिक शिक्षा मनोविज्ञान का आरंभ किया प्लेटो ने। मनोविज्ञान की प्रथम प्रयोगशाला विलियम वुंट ने अठारह सौ उन्यासी में जर्मनी के लीपजिग शहर में बनाया।
ठीक है, क्वेश्चन नंबर इकतालीस है आज के सेशन का लास्ट क्वेश्चन। कौन से उत्तोलक में बल आधार तथा भार के बीच में होता है? In which type of lever the force is between the fulcrum and the load. तो दोस्तों मैंने आपको बताया है एफ ए आर तीन सौ बारह। तो यहाँ पे फर्स्ट प्रकार के लीवर में एक्सिस बीच में होता है, सेकेंड प्रकार के लीवर में रेसिस्टेंस यानी भार बीच में होता है, और थर्ड प्रकार के लीवर में फोर्स यानी बल बीच में होता है। तो यहाँ पे क्या पूछा है कि कौन से उत्तोलक में फोर्स यानी बल आधार और भार यानी कि फलक्रम यानी एक्सिस और रेसिस्टेंस यानी लोड के बीच में होता है, तो वह तृतीय प्रकार के उत्तोलक में किसमें हो जाएगा? तृतीय प्रकार के उत्तोलक में। ठीक है दोस्तों, ये था आज के सेशन में जो है इकतालीस क्वेश्चंस। आई होप कि सभी क्वेश्चंस आपको अच्छे से समझ में आए होंगे। जिस भी क्वेश्चन में डाउट होगा कमेंट में ज़रूर बताइए, हम सब मिलके उस क्वेश्चंस को हल करेंगे। यदि कोई क्वेश्चन क्वेश्चन में हम लोग फंसते हैं तो सब लोग मिलके सॉल्व करेंगे दोस्तों, लेकिन रुकेंगे नहीं। रुकना मौत के समान होता है, चलते रहेंगे और अपने लक्ष्य को ज़रूर प्राप्त करेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट नेक्स्ट वीडियो प्रैक्टिस में, तब तक के लिए जय हिंद।